एक प्रोटॉन है वो रेस्ट से रिलीज होता है in a room with initial acceleration a naught and move toward the west. अब देखो सबसे पहले ईस्ट वेस्ट समझ लो, ये है ईस्ट और ये है वेस्ट और ये है नॉर्थ और ये है साउथ बोर्ड के प्लेन में, और ये है ऊपर मतलब ये है अंदर, ठीक है, समझ रहे हो ना। जैसे हम स्कूल अपने जा रहे हैं, घर से स्कूल जा रहे हैं, तो हम ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ ऐसे हॉरिजॉन्टल प्लेन में लेंगे, और ऐसा नहीं कि स्कूल जा रहे हैं तो धरती के अंदर ऊपर और हवा में ऐसे जाएंगे, तो ये अप एंड डाउन हो गया। तो यहाँ से ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ ऐसे बोर्ड के प्लेन में हो गया, ये ऊपर हो गया, नीचे अंदर हो गया, ठीक है। चलो, तो initial acceleration a naught toward the west. अब क्वेश्चन को समझने की कोशिश करो, एक प्रोटॉन को रिलीज किया गया रेस्ट से, तो प्रोटॉन रेस्ट से यहाँ से ओरिजिन से मैं रिलीज कर रहा हूँ, एक प्रोटॉन है केस फर्स्ट में, तो उस पर प्रोटॉन है, उसकी जो इनिशियल वेलोसिटी है जीरो है, तो जैसे ही मैं प्रोटॉन को रखता हूँ वो इनिशियल एक्सेलरेशन ए नॉट से वेस्ट में जा रहा है यार, तो वेस्ट में जा रहा तो वेस्ट किधर है, इधर की डायरेक्शन में है वेस्ट, और वेस्ट में अगर ए नॉट से एक्सेलरेट हो रहा है, ऐसा क्वेश्चन में बताया गया है। अब कहता है दूसरा, ये तो पहला केस हो गया, when projected north with speed v naught with initial acceleration three a naught toward the west, electric और magnetic field in the room. तो उस रूम में इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड किधर होगा। मैं पहले ही, अगर मेरा पूरा लेक्चर देखे होगे तो मैं पहले ही अब बता चुका हूँ, इस टाइप के क्वेश्चन करने के लिए ज़्यादातर वेक्टर वाले जो क्वेश्चन होते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन साइन के हेल्प से ही सॉल्व हो जाते हैं। कैलकुलेशन तो करोगे, टाइम लेंदी होगा, बट कंज्यूम होगा, बट बहुत सारे साइन साइन से ही पता चल जाएगा आई जे के कैप या ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ जो भी है। तो चलो सबसे पहला देखते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है और मैग्नेटिक फील्ड किधर है। हम सबको पता है कि अगर केस फर्स्ट की बात करोगे तो रेस्ट में प्रोजेक्ट नहीं किया गया था, रेस्ट में रखा गया था, तो मैग्नेटिक फोर्स तो रेस्ट में तो चार्ज पार्टिकल लगता ही नहीं है, मैग्नेटिक फोर्स केस फर्स्ट में जीरो हो गया। अगर वेस्ट में जा रहा है पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है तो उस पर इलेक्ट्रिक फोर्स काम कर रहा है जिसकी वैल्यू क्यू ई है, और जिधर फोर्स की प्लस के लिए जिधर फोर्स होता है उधर ही इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होती है पॉजिटिव चार्ज के लिए। तो इस ये तो क्लियर हो गया कि पॉजिटिव इलेक्ट्रिक फील्ड वेस्ट की डायरेक्शन में है, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड रेस्ट पे जीरो होता है क्यू वी साइन थीटा वाले फार्मूले से। तो यहाँ से इधर आ जाएगा हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड वेस्ट। तो इलेक्ट्रिक फील्ड कभी भी यहाँ से देखो, इलेक्ट्रिक फील्ड इलेक्ट्रिक फील्ड अगर देखोगे तो ईस्ट में तो हो नहीं सकता, ये तो ऑप्शन गलत है, ईस्ट में ये भी गलत है। तो कैलकुलेशन तो बाद में करेंगे, पहले साइन से ही कर लेते हैं। तो या तो ये सही है या तो ये सही है, दोनों फिफ्टी फिफ्टी आ गए।
अब जब प्रोजेक्ट किए हो, समझना, जब प्रोजेक्ट किए हो नॉर्थ में, इधर नॉर्थ में प्रोजेक्ट किए हो कितने से, वी नॉट से, इनिशियल वेलोसिटी वी नॉट से, तो इनिशियल एक्सेलरेशन मतलब यहीं पर इसी पॉइंट पर, इनिशियल एक्सेलरेशन मतलब इसी पॉइंट पर फोर्स, अ, थ्री ए नॉट से एक्सेलरेट, इसी पॉइंट पे थ्री ए नॉट से एक्सेलरेट हो रहा है। तो ऑब्वियसली अगर देखो, अगर नहीं प्रोजेक्ट करते तभी भी इधर एक्सेलरेट होता, और ये total acceleration three A naught इस पॉइंट पे टोटल acceleration है। इसका मतलब ये हुआ कि जो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड का जो रिजल्टेंट है वो इधर ही है इनिशियली, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर लग रहा और एक ही लाइन में मैग्नेटिक फील्ड भी लग रहा है इधर, तो इसका मतलब ये हुआ मैग्नेटिक फोर्स इधर ही आएगा, तभी तो नेट फोर्स यार वेस्ट की लाइन में जाएगा। भाई इनिशियली अगर देखोगे एक वेक्टर इधर है तो दूसरा इसका, इसका अगर फोर्स देखोगे, नेट फोर्स इधर है तो और एक फोर्स पहले से ही उधर है तो दूसरे वाले भी तो उसी पे आ जाएगा भाई। भाई इलेक्ट्रिक फोर्स इधर था और नेट acceleration इधर है तो दूसरा वाला मैग्नेटिक फोर्स भी तो इसी पे आ जाएगा। तो मैग्नेटिक फोर्स इधर आ गया, वेलोसिटी वेक्टर ऊपर है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो भी, भी क्रॉस बी, मैग्नेटिक फोर्स की जो वैल्यू होती है वेक्टर में क्यू बी क्रॉस बी होती है यार। अब हमको पता चल गया कि मैग्नेटिक फोर्स तो इधर है, वेलोसिटी वेक्टर इधर है, तो बी क्रॉस बी करोगे तभी तो थंब इधर आएगा इस पॉइंट पर। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो बोर्ड के अंदर होगा तभी जाके मैग्नेटिक फोर्स इधर आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि डाउनवर्ड ये वाला ऑप्शन सही है, ये गलत है, अप, अप नहीं होगा, मतलब डी ऑप्शन सही है। तो ये जो चीज़ रहा इसको आप कैलकुलेट भी कर सकते हो। तो चलो फर्स्ट केस के कैलकुलेट करते हैं। फर्स्ट केस में अगर कैलकुलेट करोगे तो force is equal to, force is equal to होता है Q E that is equal to M A naught. तो acceleration ए नॉट की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी Q E upon M. Acceleration ही पूछा था ना, तो acceleration ए आ जाएगा M A naught upon E. क्या पूछा था, electric and magnetic field, electric और मैग्नेटिक फील्ड पूछा था, फोर्स नहीं। तो यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू आ जाएगी, इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू आ जाएगी वो M A naught upon E, ये आ जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड, और उसकी डायरेक्शन वेस्ट में जाएगी क्योंकि रेस्ट में मैग्नेटिक फोर्स जीरो था। अब दूसरे केस में अगर आप देखोगे कि इनिशियल acceleration समझना, केस टू में इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड पर जो फार्मूला लगता है वो होता है Q E plus Q V cross B. अब जो इनिशियली देखोगे ये वाला फार्मूला लगेगा, इनिशियली इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड एक साथ हो तो ये वाला इक्वेशन मैं लगा सकता हूँ। बट ध्यान देना कि initially acceleration three A naught था, ठीक है, तो थ्री ए नॉट जो था वो नेट एक्सेलेरेशन था। अगर नेट एक्सेलेरेशन इधर है और उसके बाद क्या होगा यार, उसके बाद कुछ ऐसे मूव करेगा, आ, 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 मतलब मैग्नेटिक फोर्स मैग्नेटिक वेलोसिटी बदल जाएगी, मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन बदल जाएगी, मैग्नेटिक फोर्स का डायरेक्शन बदल जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड वही रहेगी, मैग्नेटिक फोर्स का डायरेक्शन बदल जाएगा। इसलिए जो कंडीशन दिया हो गया वो इनिशियली दिया हुआ, नेट फोर्स इधर है। तो <clears throat> यहाँ पर अगर मैं देखूं तो यहाँ से जो net acceleration, net force M A होता है चार्ज पार्टिकल पे, M acceleration three A naught और electrical force E, electrical force small E, और ये आ जाएगा M A naught upon E electric field plus E, और यहाँ से Q V B sine theta वाला फार्मूला लगा दो, क्यू मतलब स्मॉल ई, ये भी स्मॉल ई आ जाएगा। और वेलोसिटी, वेलोसिटी कितना था यार, और वेलोसिटी वी नॉट था, और मैग्नेटिक फील्ड बी की हमें कैलकुलेशन करनी है। तो सब में से देख रहे हो ये वाला ई इससे ख़त्म हो गया, और थ्री ई नॉट और इसमें से ए नॉट, तो two M A naught is equal to small E V naught B. तो मैग्नेटिक फील्ड की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी टू एम ए नॉट और E V naught. This is the final calculation of the problem. तो ये।